Hi guys, welcome to Auxtics Technologies YouTube channel. So आज आप मेरे हाथ में देख रहे हैं एक AMPLIFIER KIT। जी हाँ, आप इससे बिल्कुल फेमिलियर होंगे। ये एक AMPLIFIER KIT है जो कि एक लोकल मार्केट से हमें बहुत ही इजीली मिल जाती है। देसी जो हमारे पास सिस्टम्स होते हैं, इनको हम अपनी लैंग्वेज में देसी कहते हैं, इंडिया और पाकिस्तान के अंदर आप लोग जानते होंगे। तो वहाँ पे हमें ये सर्किट बहुत ही ज़्यादा ईजीली मिल जाता है। इस वक्त जो आप मेरे पास किट देख रहे हैं, इसमें मैंने जो मेन Transistors, जो पावर Transistors इंस्टॉल किए हुए हैं, वो है हमारे पास C fifty two hundred, यानी कि 2SC5200 अच्छी आउटपुट लेने के लिए। ओके, वैसे आमतौर पर इसके अंदर हम जब मार्केट से इसको परचेज करते हैं तो इसमें D1047 जो Transistor है, जो कि साइज़ में छोटा होता है एज़ कंपेयर टू these Transistors, वो वहाँ पे लगा होता है। और जहाँ तक आउटपुट की बात है तो इट्स गुड, मतलब मैं गुड कहूँगा इसको, ज़्यादा ब्रिलियंट नहीं कहूँगा आउटपुट को, मैं नॉर्मल भी नहीं कहूँगा, बट इट्स गुड। अगर इसमें से आप मैक्सिमम लेना चाहते हैं तो इसमें से जो कंपोनेंट्स आपने लगाने हैं इसमें वो टोटली ओरिजिनल होने चाहिए, जैपनीज़ होने चाहिए, ब्रांडेड होने चाहिए, जिसमें हमारे पास मेन Transistors हैं और इसके अलावा हमारे पास जो, अ, इस स्टेज के ऊपर, जो प्री AMPLIFIER स्टेज के ऊपर Transistors लगे हुए हैं वो सब ओरिजिनल होने चाहिए। इसके अलावा कैपेसिटर्स जो आप इसमें यूज़ करते हैं वो भी ओरिजिनल होने चाहिए। तो आउटपुट आपको इससे अच्छी मिलती है, ज़्यादा अच्छी नहीं मिलती, बस अच्छी मिलती है। अगर आप बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं, अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते मेरी तरह साउंड की क्वालिटी को, तो ये वाला जो AMPLIFIER है ये आपके लिए बिल्कुल भी नहीं बना हुआ, क्योंकि ये जो डिज़ाइन है ये नाइनटीन एटीज़ का डिज़ाइन है और काफ़ी ज़्यादा पुराना डिज़ाइन है। आप काफ़ी ज़्यादा मॉडिफिकेशंस हो गई हैं, काफ़ी ज़्यादा न्यू डिज़ाइंस आ गए हैं। इवन दो ये जो Transistor है ये यूज़ ज़रूर होता है अभी भी अच्छे सिस्टम्स के अंदर, बट जहाँ तक डिज़ाइन की बात है वो इतना कोई इंप्रेसिव नहीं है। सबसे बड़ी जो इसमें चीज़ है, सबसे बड़ी जो इसमें चीज़ बुरी मुझे लगती है वो ये होती है कि इनमें से, इनमें से कोई भी Transistor जो प्री AMPLIFIER स्टेज पे भी लगे हुए हैं, अगर वो शॉर्ट हो जाता है किसी भी वजह से, बहुत आराम से वैसे ये किट शॉर्ट हो जाती है। इन केस आउटपुट पे अगर कोई भी प्रॉब्लम हो जाए, ये हीटअप हो जाए, बहुत आराम से ये किट शॉर्ट हो जाती है। मैं आपको ये बताता चलूँ। और आम तौर पे क्या होता है कि अगर आउटपुट स्टेज के ऊपर आपने ओरिजिनल Transistors यूज़ किए हुए हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे किए हुए हैं, तो इनको कुछ भी नहीं होता। ये जो छोटे Transistors हैं ये यहाँ से शॉर्टेज होती है, और शॉर्टेज जब होती है वो बेशक लेफ्ट चैनल में हो या राइट चैनल में हो, जैसा कि आप जानते हैं कि ये डबल चैनल AMPLIFIER है, स्टीरियो AMPLIFIER है, तो उसका जो प्रॉब्लम होता है वो ये होता है कि ये पूरी की पूरी जो किट होती है ये काम करना बंद कर देती है। जो सबसे बड़ा मुझे इसके अंदर फ्लॉ लगा है इस डिज़ाइन के अंदर, क्योंकि अब जो हमारे पास नई डिज़ाइन हैं उनमें से किसी भी एक चैनल के अंदर प्रॉब्लम होती है तो दूसरे उसके अगर एक चैनल है या इस एक से ज़्यादा चैनल्स हैं तो वो काम कर रहे होते हैं, वो बिल्कुल किट जो है वो बंद नहीं होती। बट ये वाली जो किट है ये बिल्कुल पूरी तरह से काम करना छोड़ देती है, जो कि सबसे ज़्यादा डिस्टर्बिंग बात है इस किट को लेके। और दूसरी बात यह है कि इसको रिपेयर करना भी काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है as compare to other kits, क्योंकि इसमें जो फॉल्ट होता है वो हमें इतने आराम से ट्रेस नहीं हमें होता हमसे, ठीक है। तो उसके लिए हमने क्या करना होता है कि एक एक Transistor को हमने चेक करना है, और इवन हमें कभी कभी ये भी करना पड़ता है कि जो Transistor है उसको हमें डी सोल्ड करके निकाल के यहाँ से हमें इसको चेक करना पड़ता है। काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है।
इसको रेक्टिफाई करने के लिए। सो, काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बिंग चीज़ हो जाती है। बाकी जहाँ तक बात है इसकी साउंड की तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि नॉर्मल साउंड है इसका अच्छा साउंड है but it's not so impressive so जहाँ तक बात इसकी साउंड की है वो नॉर्मल है और जो बीट हमें मिलती है जो हमें बेस मिलती है वो भी बस नॉर्मल है। बट आप इससे जो है वो अराउंड टेन से लेके ट्वेल्व इंचज़ का जो सब वूफर है अगर आप इसको अच्छी सप्लाई दे रहे हैं मीन्स के सिक्स टू एट एम्पेयर्स की कम अज़ कम आप इसको जो ट्रांसफार्मर है आप इसको साथ आपने लगाया हुआ है आपको सप्लाई दे रहे हैं इसको तो ये अच्छा ऑपरेट करता है। मतलब कि हमें जो बीट है हमें जो बेस है इससे अच्छी मिल जाती है। इसके अलावा बाकी जो चीज़ें हैं इसके अंदर जैसा कि आप देख सकते हैं वो सब रजिस्टर्स वगैरह बड़े लगे हुए हैं हायर वोल्टेज के लगे हुए हैं और इसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ हमारे पास किट्स होती हैं जिसके अंदर Transistors जो हैं वो भी छोटे लगे हुए होते हैं और रजिस्टर्स भी छोटे लगे हुए होते हैं तो ऑब्वियसली जो हमें आउटपुट है वो कम ही मिलती है। अभी ये जो डिज़ाइन आप जैसा कि देख रहे हैं इसके अंदर नॉर्मल रेंज कंपोनेंट्स मैंने लगाए हुए हैं। डायोड्स भी यहाँ पे सिक्स एम्पेयर्स के हैं कैपेसिटर्स यहाँ से मैंने फिलहाल उतारे हुए हैं यहाँ पे मैं बड़े कैपेसिटर्स भी लगा सकता हूँ जो कि मैंने पहले लगाए हुए थे। तो इस किट से भी जो हमें आउटपुट मिलती है वो भी कोई इतनी खास नहीं मिलती 60Watts R.M.S पर चैनल हमें इस किट से आउटपुट मिलती है। यानी कि लेफ्ट और राइट चैनल्स जो हैं हमें 60 प्लस सिक्सटी वाट्स यानी कि 120 वाट्स के अराउंड इससे हमें टोटल पावर मिलती है, जो कि ठीक है कंसिडरेबल है अगर आप इंडोर इसको यूज़ करते हैं और कुछ केसेस में आउटडोर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं एक अच्छी मतलब एक नॉर्मल आउटपुट के लिए but it's not so impressive I am telling you again. So guys अगर आपने ये परचेस करनी है तो आपने ये सोच समझ के करना है कि अगर आप साउंड क्वालिटी चाह रहे हैं, अगर आप एक स्वीट साउंड चाह रहे हैं, स्वीट बेस चाह रहे हैं, तो ये वाली किट आपके लिए नहीं बनी हुई। Then you should go for IC based system, यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट बेस्ड सिस्टम्स जो होते हैं वो आपको चाहिए होंगे if you want a sweet bass, यानी कि थोड़े से साउंड के ऊपर भी, थोड़े से साउंड लेवल के ऊपर भी आपको एक अच्छा बेस मिल रहा हो। सो एटलीस्ट आपने जो प्री स्टेज होती है वहाँ पे ऑपरेशनल AMPLIFIER का यूज़ करना, यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज़ करना। यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं ये टोटली ट्रांजिस्टराइज्ड सर्किट है, टोटली Transistor बेस्ड सर्किट है, तो यहाँ पे हमें स्वीट बेस नहीं मिलेगी, यानी कि जब हम थोड़े से साउंड के ऊपर भी हम काम कर रहे होंगे, हम इसको ऑपरेट कर रहे होंगे, तो हमें इसमें से वो बेस नहीं मिलेगी जो कि हम चाहते हैं। ओके गाइस, तो अब मैं आपको इस किट के कुछ इनपुट और आउटपुट के जो कनेक्शंस हैं वो समझाने वाला हूँ। काफ़ी लोगों को समझ नहीं आते जब वो ये किट परचेज़ करते हैं। मुझे काफ़ी लोगों ने मैसेजेस किए हैं कि आप हमें इस किट का रिव्यू दीजिए, तो ये जो वीडियो है ये सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के लिए है। सो गाइस, सबसे पहले जो हमने क्या करना है कि यहाँ पे ट्रांसफार्मर की इनपुट देनी होती है उसको। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव ज़ीरो ट्वेंटी फाइव, यानी कि 25 ग्राउंड और 25 यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे हमने एसी इनपुट देनी है। यहाँ पे डायोड्स लगे हुए हैं, 6 एम्पियर के डायोड्स हैं रेक्टिफिकेशन के लिए, रेक्टिफिकेशन होती है। कैपेसिटर्स लगे होते हैं यहाँ पे, जहाँ पे मैंने जो कैपेसिटर्स हैं इस वक्त फिलहाल उतारे हुए हैं। सो यहाँ पे कैपेसिटर्स लगते हैं और यहाँ पे क्या होता है कि जो हमारी जो एसी वोल्टेज है वो डीसी में कन्वर्ट होती है और ये किट जो है टर्न ऑन हो जाती है। फिर क्या होता है, ये जो लेफ्ट चैनल और राइट चैनल ये दोनों इकट्ठे ऑन हो जाते हैं और जहाँ तक ऑडियो इनपुट की बात है तो आप यहाँ पे ये तीन होल्स देख रहे हैं। यहाँ पे आपने जो निशानी है वो ये रखनी है कि यहाँ पे इसके दोनों साइडों के ऊपर कैपेसिटर्स लगे हुए होते हैं। कुछ भी वैल्यू के हो सकते हैं। यहाँ पे जो मेरे पास है वो 15 यूएफ और 450 वोल्ट्स का कैपेसिटर यहाँ पे लगा हुआ है ईच। तो यहाँ पे क्या करना है, जो बीच वाला पॉइंट है वो ग्राउंड होता है और जो बाकी पॉइंट्स हैं वो लेफ्ट और राइट चैनल के लिए होते हैं। ठीक है जी, ये हमारे पास इनपुट्स होगी। अब आउटपुट हमने कहाँ से लेनी है? आउटपुट का यहाँ पे कुछ भी नहीं बना, वो कोई भी होल नहीं है, कुछ भी नहीं है। उसके लिए हमने क्या करना होता है कि हमने किट को उल्टाना है, ठीक है जी। और ये वाले जो दो कैपेसिटर्स आप जैसा कि देख रहे हैं, इनकी जो नेगेटिव पॉइंट है, यानी कि जैसा कि आप देख रहे हैं ये नेगेटिव पॉइंट है, ये एक्चुअली हमारी स्पीकर आउटपुट होती है, जो कि ये दोनों पॉइंट्स होते हैं, ठीक है जी। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ से हमने क्या करना है, यहाँ से let suppose this is the left channel and this is the right channel output. यहाँ से हमने दो वायर्स निकालनी लेफ्ट चैनल और राइट चैनल के लिए, और जो तीसरी वायर है, मतलब जो ग्राउंड वायर है, वो हम कहीं से भी जो ग्राउंड का जो होता है हमारे पास पॉइंट वो ले सकते हैं, बट यू शुड प्रेफर कि आप जो ग्राउंड है वो कहाँ से लें, पावर सप्लाई की जगह से, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ग्राउंड होता है। बाकी किसी और जगह से लेंगे आप ले सकते हैं, बट नॉइज़ जो है वो वहाँ पे ज़्यादा प्रोड्यूस होगी। जी हाँ, एक और बात मैं आपको इस किट के बारे में जो है वो बताना भूल गया था, जो कि एक और इस किट की जो है वो बात मुझे अच्छी नहीं लगती, इसमें काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ प्रोड्यूस होती है। हमें वो बेशक हमें वो ज़्यादा सुनाई नहीं देती, बट वही लोग जो कि बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं, क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, तो उनको इसके साउंड का मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि इसकी आउटपुट के ऊपर डिस्टॉर्शन भी होती है, इसकी आउटपुट के ऊपर ज़्यादा जो है वो नॉइज़ भी हमें सुनने को मिल सकती है। सो गाइस, ये छोटा सा रिव्यू था इस किट का। ओवरऑल अगर मैं आपसे बात करूँ, इस प्राइस के अंदर अगर आपको एक 120 वाट्स, 100 से 120 वाट्स के करीब अगर AMPLIFIER मिल रहा है तो इट्स ओके। इसकी जो प्राइस है मार्केट के अंदर जो हमें मिलती है वो 5 से लेकर 600 तक होती है सिर्फ, और अगर आप होलसेल मार्केट में जाते हैं तो आपको और सस्ती भी मिल सकती है। और अगर आप इसके अंदर Transistors जो हैं वो सी फिफ्टी टू हंड्रेड वाले इसमें लगाएंगे तो थोड़ी सी प्राइस इसमें बढ़ जाएगी, क्योंकि ये जो Transistor हैं ये थोड़े से कॉस्टली होते हैं। अराउंड वन हंड्रेड रुपीज़ का आपको एक Transistor मिल जाता है, एक अच्छी क्वालिटी का, एक ओरिजिनल क्वालिटी का, ठीक है जी। सो गाइस, ये एक छोटा सा रिव्यू था इस AMPLIFIER KIT के लिए। अगर आपने इस किट के बारे में और भी मालूमात मेरे से लेनी है, अगर मैं इसके बारे में कोई और वीडियो बनाऊँ इसकी आउटपुट दिखाने के लिए आपको, इसका साउंड दिखाने के लिए आपको, सो गाइस तो आपने मुझे ज़रूर बताना है कमेंट्स के अंदर। So guys, thanks for watching the video and stay connected. Goodbye.